जय हिंद, Future Of India और आप सब लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं aurum proptech लिमिटेड कंपनी के बारे में। देखिए, aurum proptech स्टॉक मार्केट की दुनिया में काफ़ी पुराना और एक जाना पहचाना नाम है, लेकिन फिलहाल हम लोग जिस स्टॉक के बारे में बात करें इसका पहले और पुराना नाम था majesco, majesco लिमिटेड। लेकिन majesco लिमिटेड का नाम बाद में चेंज हुआ। पिछले ही साल छः सितंबर दो हज़ार इक्कीस को इसका नाम चेंज हुआ और उसके बाद इसका नाम पड़ा aurum proptech लिमिटेड। देखिए, पहले जब इसका नाम majesco था तो कंपनी का काम भी दूसरा था। पहले majesco ज़्यादातर ये इंश्योरेंस और टेक्नोलॉजी के सेक्टर में काम करती थी, हालांकि आईटी सेक्टर से बिलोंग करती थी, लेकिन इसका इंश्योरेंस के क्षेत्र में भी कारोबार होता था। बाद में जब इसका नाम पड़ा aurum proptech लिमिटेड, तो aurum proptech शुरू से ही प्रॉपर्टी के क्षेत्र में काम करने वाली कंपनी थी और अभी देखेंगे तो इंश्योरेंस के सेक्टर में थोड़ा बहुत ही कंपनी काम करती है, लेकिन इसके अलावा प्रॉपर्टी और कंसल्टेंसी, कंसल्टेंसी के क्षेत्र में भी कंपनी काम करती है। तो ये तो इसका बिजनेस मॉडल हो गया। अब बात करते हैं हम लोग काम की। देखिए, aurum proptech प्रॉपर्टी के क्षेत्र में काम करने वाली कंपनी है। तो प्रॉपर्टी के क्षेत्र में जो कंपनी काम करती है, जो लोग प्रॉपर्टी के बिजनेस से जुड़े होते हैं उन्हें बड़ा आदमी या बड़ा कंपनी समझा जाता है। तो जाहिर सी बात है aurum proptech में बड़े बड़े देश के जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी हिस्सेदारी है इसमें, और उनकी हिस्सेदारी होना इसमें लाजिम भी है। देखेंगे तो कंपनी आठ से आठ देशों में अपनी सेवाएं देती है और दो सौ से अधिक इस कंपनी के ग्लोबल स्तर पर कस्टमर बेस हैं। देखिए, तकरीबन साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास इस कंपनी का वैल्यूएशन है, यानी कि वैल्यूएशन के हिसाब से कंपनी एक mid cap company, sorry small cap company की श्रेणी में आ सकती है और शेयर प्राइस एक सौ अठारह रुपये के आसपास चल रहा है। देखिए, आज के दिन इसमें थोड़ा बहुत गिरावट देखने को मिला है, लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है। हालांकि इसमें कोरोना दो हज़ार, कोरोना जब से आया दिसंबर दो हज़ार बीस के बाद से इसमें भारी गिरावट देखने को मिला है। कोरोना के पहले जहाँ इस स्टॉक का प्राइस तकरीबन सात सौ रुपये के आसपास चल रहा था, कोरोना के बाद धड़ाम से इस स्टॉक का प्राइस गिरा और काफ़ी नीचे तक टू डिजिट में इस कंपनी का शेयर प्राइस आ गया था। अभी इस कंपनी का शेयर प्राइस संभलते हुए जरूर दिख रहा है, तकरीबन सौ रुपये से ऊपर जब तक है तब तक टेंशन कोई बात नहीं है। सौ रुपया इस स्टॉक के लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। सौ रुपये के नीचे जाने के बाद चिंता की बात है, लेकिन सौ रुपये के नीचे जाते हुए इस स्टॉक का प्राइस इन दिनों हाल फिलहाल में नहीं दिखेगा, क्योंकि इस कंपनी का फंडामेंटल भी धीरे धीरे मजबूत होते हुए दिख रहा है। हुआ यह था कि कोरोना में देखिए कोई जमीन वमीन खरीद नहीं रहा था। कोरोना कोरोना के दौरान देखेंगे तो इसके कई क्वार्टर में इस कंपनी का सेल्स जीरो जीरो हुआ था, लेकिन अब और चूंकि सेल्स जीरो जीरो हुआ था तो इस वजह से इसके शेयर प्राइस में गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन अब उसमें इंप्रूवमेंट होते हुए दिख रहा है। पिछले कई क्वार्टर्स कंपनी के सेल्स लगातार बढ़ रहे हैं। दिक्कत यह कि प्रॉपर्टी क्षेत्र में काम करने वाली कंपनी है तो इसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगता है, जिस वजह से जितना कंपनी कमा नहीं रही उससे अधिक कंपनी के खर्चे हो जा रहे हैं। खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं तो कंपनी का प्रॉफिट नहीं हो रहा है, कंपनी लॉस में चल रही है। अभी देखिए पिछले यदि सितंबर दो हज़ार बाईस के क्वार्टर की बात करें तो इस क्वार्टर में कंपनी की टोटल जो कमाई हुई है इक्कीस करोड़ से बढ़कर चौंतीस करोड़ के आसपास हुई है। लेकिन चूंकि मैंने बताया खर्चे अधिक लग रहे हैं तो चौंतीस करोड़ से अधिक कंपनी के खर्चे हो गए हैं, जिसकी वजह से कंपनी लॉस में है। अभी देखेंगे तो इस कंपनी के ऊपर तकरीबन ग्यारह करोड़ के आसपास लॉस चल रहा है। कंपनी ग्यारह करोड़ के लॉस में है, जो कि पिछले क्वार्टर में सिर्फ नौ करोड़ के आसपास थी। इसी वजह से ईपीएस में भी कंपनी की गिरावट देखने को मिला है। अब देखिए इसमें विदेशी निवेशक या जो हमारे देश के बड़े बड़े म्यूचुअल फंड होते हैं उनकी हिस्सेदारी नहीं है, क्योंकि ये एक रिस्की स्टॉक है। प्रॉपर्टी के क्षेत्र में काम करने वाले बिजनेस में हालांकि बढ़िया होता है, लेकिन इस स्टॉक की पार्टिकुलर बात करें तो इस, ये रिस्की है, इसलिए इसमें विदेशी निवेशक या डीआई नहीं है। लेकिन इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है, तकरीबन पचास परसेंट इसमें प्रमोटर्स हैं और बाकी की हिस्सेदारी पब्लिक के पास है। हिस्सेदारी किसी के भी पास रहे, प्रमोटर्स के पास यदि है तो चिंता की कोई बात नहीं है। अब देखिए इसके ऊपर कंपनी के ऊपर तकरीबन 50 करोड़ के आसपास कर्जा है और रिजर्व है 202 करोड़ के आसपास। कर्जा पिछले कुछ समय में बढ़ा है क्योंकि जाहिर सी बात है कंपनी लॉस में चल रही है तो कर्जा कम कैसे करेगी। कर्जा इसलिए चिंता की बात होती है क्योंकि जो कर्ज के ऊपर कंपनियों को इंटरेस्ट पे करना होता है वो उसके कई बार कमाई से या प्रॉफिट से अधिक हो जाता है। यहाँ तो कंपनी लॉस में है और उसके ऊपर कर्जा है तो कर्जा का जो इंटरेस्ट पे करना होता है वो तो इस कंपनी को देना ही पड़ रहा होगा। और चूँकि प्रॉपर्टी के क्षेत्र में है तो जाहिर सी बात है इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा लगता है, तो जब तक कंपनी पूर्ण रूप से प्रॉफिट नहीं आती तब तक इसके शेयर प्राइस में अच्छी खासी तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी। तो यदि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो डरने वाली कोई बात नहीं है, आपको इसमें बने रहना होगा, समय देना होगा, क्योंकि एक बार कंपनी प्रॉफिटेबल हो गई तो सारे कर्जे को भी दूर कर देगी और उसके बाद शेयर प्राइस में रॉकेट, इस कंपनी का स्टॉक रॉकेट बनते हुए आपको दिखेगा और आपके जो भी लॉसेज है उसको पूरा कर देगा। ये मैं कोई हवा हवाई में बातें नहीं कर रहा हूँ, बस जो जाहिर सी बात है, जो एक्चुअल और फैक्ट बात है वही मैं आपको बात बता रहा हूँ। आपको इसमें समय देना पड़ेगा और समय देना भी चाहिए क्योंकि कंपनी ठीक है और जो काम करती है उस लिहाज से भी कंपनी ठीक है। तो फंडामेंटल अभी ठीक नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं कि ज़िंदगी में फंडामेंटल ऐसा ही रहेगा, फंडामेंटल इसका मजबूत भी होगा और जब मजबूत होगा तो कंपनी का स्टॉक भागेगा और यूँ भागेगा कि आपके सारे लॉसेस को रिकवर कर देगा, आप प्रॉफिट में प्रॉफिट में इस स्टॉक से बाहर निकलेंगे। यदि मेरी बात पर भरोसा है तो आप इसमें समय दे सकते हैं, नहीं है तो आपकी मर्जी, आप चाहें तो इसे बाहर भी निकल सकते हैं। देखिए Aurum proptech लिमिटेड को लेकर कोई लेटेस्ट नई न्यूज़ या कोई बहुत बड़ी अपडेट नहीं है जो मैं आपको बताऊं। जो कंपनी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी थी मैंने आपको बताई, बाकी इसके अलावा यदि आप और कुछ जानना चाहते हैं उसको comment में पूछ सकते हैं। यदि आप चाहते हैं मुझसे जुड़कर बातें करने के लिए तो आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Share Market में इन्वेस्टमेंट करने के लिए यदि आप बेस्ट डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप Angel One या Mstock के साथ अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।